और आपके लिए बहुत एच्छी न्यूज लेके आए ग्रेट न्यूज आप लोगों के लिए जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर जो हमारी गोवर्मेंट जॉब है MPSC Forensic Science के लिए आएट वेस के हिस्ट्री में पहली बार आ रहा है स्कॉलर्शिप टेस्ट Yes dear students scholarship test आ रहा है बट उसमें भी हम जो scholarship दे रहे इस बार वो बहुत ही तगड़ी है आप देख सकते हो Up to 90% यहाँ पर हम scholarship जो है वो student को provide करने जा रहे और जो amount हमने इस बार quote किया है वो है around 2 lakh Yes dear students आपके लिए बहुती सुने रहा मोगा है इसको आप utilize कर सकते हो क्या करना है आपको मैं आपको सिंपल से बताता हूँ एक काम आपको करना है सबसे पहले आए फेस का जो MPSC forensic science का scholarship test है वो आपको देना है टेस्ट होगा कब उसका day क्या है date क्या है time क्या है वो मैं आपको दाओ तो हमारा test जो है वो मंदे को होगा ठीक है आज Friday है तो Saturday Sunday दो दिन आपके पास है मंदे को test होगा और मंदे को हमें पता है जैसे second में है ठीक है मंदे को second में कोई test होगा और test जो है वो सुबह 10 बजे से start होगा तो वो रहेगा आपका शाम को 7 PM तक और यहाँ पर हम कुछ winners आपके लिए announce करेंगे तो जितने भी सारे MPSC forensic science की students है जो aspire कर रहे है उस particular job के स्टूरेंट्स के लिए यह एक बहुत ही important test होने वाला है क्योंकि इसमें हम up to 90% scholarship दे रहे जो की around 2 lakh रुपीज का है तो आपको इससे better opportunity जो है वो नहीं मिलने वाले गाईस तो आपको क्या करना है सिंपल से जो भी हमारे YouTube channel IFS के उनको subscribe करना है वहाँ पर यह वीडियो ऐसे हम डालते रहेंगे और दूसरी चीज जो test का link होगा वह आपको description मिलेगा और अगर आपको test कैसे join करना है क्या करना है इसके बारे में further information चाहिए तो बस आप इस वीडियो की नीचे comment section में बताइए definitely आपको सारी information मिलेगी ठीक है तो government job पाने के लिए IFS ने और एक बढ़िय इनिशिटिव लिया है जिसको आप यूटलाइज कर सकते हो और अगें डोंट फगेट गाइस बैच जो है हमारा वह स्टार्ट हो रहा है कब सेकेंड और में से सेकेंड में से स्टार्ट हो रहा है और इसके लिए हम आपको scholarship provide कर रहें ठीक है तो आज के इस video session में इतना ही आ अब आपको कुछ भी query होगी डाउट होगा तो आप comment session में बोल सकते थैंक यू गाइस थैंक यू सो मज